तो अगर आप horror genre का fan होगे तो obviously आप Conjuring Universe का भी fan होगे ये बिल्कुल Marvel Universe के जैसा है movies story के हिसाब से उपर नीचे release होई है सो मैं आज Conjuring Universe की पूरी timeline को explain करने जा रहा हूँ कि story आखर कहां से शुरू ही थी और कहां से खतम वैसे भी खतम नहीं हुई 2021 में और भी और मुवीज आने वाली है तो वीडियो स्टार्ट होने से पहले अगर आप ना हो तो चैनल के सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि मेरी और वीडियोस आप बिस ना कर सको So let's start and you all just have to sit down, keep calm and listen to me तो क्रोनोलोजी के हिसाब से इन सारे भूतिया इवेंट्स के सुरुआत होई थी दनन मुवी से इस मुवी के टाइमलाइन बैठती है जाके सन 1952 में बोले तो येर 1952 में यहां से सुरू हुई थी असली हॉरर स्टोरी जब बहुत टाइम पहले रोमानिया में सेंट कार्टा की एक एबी में एक प्रीस्ट रहता था बट वो एक्चली में गौड की वर्शिप की बजाए डीमन से प्रे करता था और उसने वैलक नाम के एक डीमन को हेल से जगा दिया था और वैलक को और फिर तबहाई मचाने लगता है और फिर वैलक को ही दा नन बोलते हैं क्योंकि इसने यह एक रह रही नन का फॉर्म ले लिया था और फिर चर्च में हो रही स्ट्रेंज और डरावनी चीजों की वज़ए से फादर बक्स एन सिस्टर आईरीन को यहां भेजा जाता है और यह फर्स टाइम वैलक के कॉंटेक्ट में आते हैं बट फाइनली यही के एक लोकल रह रह रहे आदमी फ्रेंची की हल्प लेके और जीसे स्क्राइट के बलड का यूज़ करके यह तीनों फिर से वैलक को हल्प में वापस भेज देते हैं बट वैलक उर्फ नन अपनी सुपर नेचुरल पावर्स का यूज़ करके फ्रेंची की बॉड़ी को पज़स करती है और रुमेनिया से बहार निकल जाती है और यहां से वेलकम होता है एनेबल का इसकी सुरुआत हुई थी एनेबल कुरियेशन से इसकी टैम लाइन बैठती है जाके सन 1943 में बोले तो इयर 1943 में जब एक डॉल बनाने वाले आदमी Samuel Mullins और इसकी वाइफ Esther Mullins के सामने उनकी साथ साल की बेटी एक एक्सिडेंट में मर जाती है इसका नेम था एनेबल सो Mr. and Mrs. Mullins सोचते हैं कि डार्क मैजिक का यूज करके ये अपनी बेटी की स्पृट को वापस ले आएंगे बट एक डीमन इनको बेफकूप बना देता है और Mr. Mullins के द्वारा ही बनाई कई एक डॉल में रहने लगता है एफवाई आए इस डॉल को ही एनेबल बोलते हैं क्योंकि ये बनाई गई थी मलिन्स की डॉर्टर के लिए इसका नेम था एनेबल बट इसमें रहने लगता है वो इवल डीमन सो Mr. and Mrs. Mullins इस डीमन से चुटकारा पाने के लिए फिर इस से हल्प लेके एनेबल डॉल को लॉक करके रख देते हैं जिससे वो डीमन भी उससी डॉर के अंदर लॉक हो जाता है बट फिर बारा साल बाद Mr. and Mrs. Mullins अपने घर में ओर्फोनेज गल्स और एक केर टेकर नंज सिस्टर शॉॉलेट को रहने की जगा देते हैं और इस सिस्टर शॉॉलेट उसी सेंट कार्टा की मोनेश्ट्री से आई थी जहाँ पर वैलक डीमन रहता था रोमानिया में इसके पास वहाँ की फोटो भी थी जिसमें से एक वही नन थी जिसको वैलक पोजस कर लेता है कुछ ताइम बाद वहाँ पर एक लड़की थी जिसका नेम था जैनिस ये उसी लॉक डोर को ओपन कर देती है जिसमें एनेबल थी मतलब इसने उस डीमन को अजाद कर दिया जो एनेबल के अंदर था और लास्ट में वो डीमन एनेबल डॉल को छोड़कर उसी लड़की जैनिस को बजस कर लेता है और जैनिस इस जगह से निकल जाती है और अपना नेम चेंज करके एनेबल रख लेती है और इसको कैलिफोर्निया में एक हगिन्स फैमिली एडॉप्ट कर लेती है और फिर कुछ टाइम वहां रहने के बाद मी घर छोड़के भाग जाती है और एक कल्ट जॉइन कर लेती है बहुत टाइम वाद ये वापस अपने अडॉप्टेट पैरेंट्स के यहां आती है और उन दोनों का मडर कर देती है और यहां से एनेबल मुवी की स्टोरी स्टार्ट होती है इसकी टाइम लाइन बैठती है सन 1967 में बोले तो ये 1967 में यहां पर एक कपल दिखाते हैं जॉण एंड मिया जिसमें जॉण अपनी वाइफ मिया को एक डॉल गिफ्ट करता है एनेबल डॉल हना कि इस टाइम यह नॉर्मल डॉल होती है और यह लोग जहां रहते हैं अनलकली इनके घर के जस्ट बगर वाला घर उनी हगिंस का घर होता है जिनको अभी उनके एडॉप्टेड बेटी जैनिस उर्फ एनेबल आके मार डालती है और अगर आपको याद होगा उस एनेबल लड़की को उस डीमन ने पॉजस करके रखाता बचपन से तो वो लड़की अपना गला कार देती है और उसके अंदर का डीमन मिया की एनेबल डॉल में आ जाता है मतलब ये फिर से creepy haunted एनेबल डॉल बन जाती है और डीमन का अब target होता है कि अब ये मिया को possess करना चाता है उसकी soul को बट मिया की दोस्त मिया की soul की जगा अपनी soul को trade कर देती है और मिया बच जाती है और happily life बिताती है पर यहां से mysteriously एनेबल गायब हो जाती है और फिर एक antique shop में दिखती है जहां एक old lady इस एनेबल डॉल को खरील लेती है और अपनी बेटी जिसका नेम था डैबी उसको gift कर देती है डैबी एक nurse होती है और इसके पास अब Annabel डॉल होती है तो obviously डॉल का demon इसको haunt करने लगता है तो यहां से यह डॉल ले जाते हैं Warrens तो अब आते हैं Warrens पे तो जिस time 1957 में वैलक वाला सीन हुआ था Romania में उस time Ed Warren और इसकी wife Lauren Warren इन दोनोंने England में paranormal psychic research ओपन कर ली थी और फिर बहुत सारे paranormal चीज़ों से इनका पाला पड़ा था और यह सारी demonic presence वाली चीज़े अपने घर में एक locked room में रखते थे आकर और कुछ rumors और theory का ये भी कहना है कि Romania की जो sister Irene थी वो actually में Lauren Warren है बतलब इसका past है ये वस एक fan theory है इसका कोई legit proof नहीं है और यहाँ से story continue होती है Annabel comes home में ये timeline बैठती है सन 1971 बोले तो year 1971 में जब Warren उस Annabel डॉल को अपने घर में लाकर बंद कर देते हैं बत लास्ट में ये तीनों सब सेटल कर देते हैं अगेन Annabel को उस log mirror cage में बंद कर देते हैं यहाँ से story स्टार्ट होती है तक Conjuring की ये timeline बैठती है सन 1972 में बोले तो year 1972 में Warren लोगों को demonology की बारे में एक western university में lecture दे रहे होते हैं और lecture में एक clip दिखाते हैं जिसमें एक possessed आदमी होता है मौरिस नाम का और ये अपनी wife को shoot करके फिर अपने आप को मार डालता है और ये मौरिस कोई और नहीं वो फ्रेंची होता है जो 1950 में रोमानिया में वैलक से लड़ रा था बट फिर वैलक इसको possess करके इसके घर में गुज गया और यहाँ एक interesting behind the scene पार्ट है जब ये Warrens अपनी presentation दे रहे थे I mean lecture दे रहे थे तब front row में actually में real वाली Lauren Warren बैटी होती है आपको पता ही होगा Conjuring Warren के real case पे based है इसलिए Mr. Warren वहाँ थी इनको भी set पे बुलाया गया था तो Conjuring Universe के ऐसे बहुत से facts हैं उनके लिए एक अलग वीडियो बन जाएगी खेर back to the story Warrens के इस lecture को एक lady attend कर रही थी इसका नेम था Caroline ये recent में new घर में आती है बट इसके घर में इनकी पूरी family को evil spirit बहुत बुरी तरह हौंट कर रही होती है सो Caroline Warrens से help मांगती है और Warrens इनके घर में आके discover करते हैं ये जिस घर में रह रही है वहाँ बहुत टाइम पहले एक witch रहती थी इसका नेम था betsheba उसकी evil spirit यहाँ पर रह रही family को haunt कर रही होती है और last में ये witch I mean witch Caroline को possess कर लेती है बट Warrens टाइम पे यहाँ आ जाते हैं और अपना जादू टोना करके विचको यहाँ से भगा देते हैं और इस family में सब बच जाते हैं और इनकी happy ending हो जाती है then यहाँ से पैदा होती है ला इरोना FYI इसी को weeping woman में बोलते हैं ये timeline बैठती है जाके सन 1973 बोले तो year 1973 में 16th century में मैक्सिको में एक मदर अपने बच्चो को डुबा के मार देती है then खुद भी मर जाती है then weeping woman का कर्स स्टार्ड हो जाता है और 1973 में एक lady Anna Tate Gracia ये एक social worker होती है और ये एक lady के बच्चो को पुलिस के पास ले जाती है but unfortunately उस lady को ला इरोना हॉंट कर रही थी so अब उस lady से ला इरोना एना टेट पे और इसके बच्चो के पीछे पड़ जाती है और इनको मारने का ट्राइ करने लगती है यही weeping woman का कर्स होता है यही एक connection है जो इस movie को Conjuring Universe से जोड़ता है तो फादर परेस एक local priest से इनको मिलवाते है और वो priest इस family की help करता है और फाइनली वो ला इरोना को मार भी देता है उसके कर्स को तोड़ देता है और यह family भी बच जाती है और यहाँ से story स्टार्ट होती है Conjuring 2 की इसकी timeline बैठत को अपने husband add के death के visions आते हैं और वैलक को भी यह पहली बार अपने visions में देखती है इस time warrants को कोई idea नहीं था कि यह nun कौन है यह सिर्फ इनके लिए the nun होती है meanwhile in field England में एक family होती है जिसमें एक mother होती है single mother Peggy Hudson और उसके चार बच्चे होते हैं और इनको कोई evil entity haunt कर रहे होती है like conjuring one और warrants as usual इस paranormal activity को देख के इनकी help करने यहां आ जाते हैं बट थोड़े time बाद इनको पता चलता है कि वो family fake थी वो सिर्फ fame के लिए दिखा रही थी कि उनके घर में paranormal activities हो रहे हैं सो warrants यहां से जाने लगते हैं बट फिर Lauren को realize होता है कि actually मैं इन सब के पीछे वैलक कहां है तो warrants again family को बचाने जाते हैं और इस time add उपर से गिर के मरने वाला होता है और अब लोरेन को अब अकेले वालक से face to face आना पड़ता है बट यह जीट जाती है यह उसका original name वैलक बोल के उसको वापस hell में भेज देती है और यहां से इस movie की भी happy ending हो जाती है बट शायद नह universe की इसके आगे अभी और movies आने वाली है इस franchise में सबसे पहले June में Conjuring 3 The Devil Made Me Do It इसमें थोड़ा अलग सीन होगा इस बार कोई haunted house वाला सीन नहीं होगा वेर वुल्फ को लाया जा रहा है Conjuring universe में और then जो मैंने बताया अभी The Crooked Man यह भी movie आने वाली है then The Nun 2 इसका कोई confirmation नहीं है बट rumors का हिसाब से Nun Part 1 में जब लास्ट में Nun मर गई थी मतलब वैलक को वापस हैल भिज दिया गया था तो फिल लगबग 20 साल बात Conjuring 2 में वैलक वापस कहां से आया बस इस बीच की स्टोरी को Nun Part 2 में दिखाया जा सकता है और शायर नहीं ही So guys इस वीडियो के लिए इतना ही If you like the video then hit the like button और ऐसे ही और वीडियो के लिए चैनल को subscribe भी कर लेना So मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए stay tuned and bye bye